सब्सक्राइब करें आवाज नशनल न्यूस और बेल आइकन दबना बिल्कुल भी ना भूलिए ताके हमारी अपडेट सबसे पहले आपको भीले हर साकी तरह इस साल भी जिम्बूर क्याम के कोकन नगस सीथ सुन्नी मदरसा वेलपेर कमिटी द्वारा कवाली का आयजित किया गया 40 सालों से मना रहे इस कालिक्रम में चिम्बूर पुली स्टेशिन की पुलीस इस्पेक्टर उसे जाटकर और हेमत गवरव सही कई अधिकारियों ने हिस्सा लिया साउसर पर चिम्बूर क्याम के आर्सी मार्ग पर बनेकोकन नगर के सुन्नी मदरसा वेलपेर कमिटी द्वारा आयोजित रतीब में लगभग 2000 से जादा लोगों ने शिर्कत की इस रतीब में महाराष्ट्रे के अलग-अलग हिस्सों से जैसे डोंकर, राज़पूर, तारुका, रतनागेरे डिस्ट्रिक की गाउं से आकर मुंबई से इस इलागे में बसे लोगों ने एकता का मिशा कायम किया मुंबई के खुर्ला, वडाला, सिवडी, नभी मुंबई जिसे कई इलागों के परिवार साथ आये और लोगों ने एक साथ शामिल होकर ये प्रोग्राम किया बदर्सा में पढ़ने वाले करीब 25 बच्चों ने इसलाम की भुनियात कायम रखी है इन बच्चों को कमिटी के जानीब से तौफा देकर बच्चों को प्रसाहिद किया गया ये राती बुरुपाय का प्रोग्राम करीब हम लोग 35 से 40 साल तक कर रहे है और ये हमारे खास जो भी आदमी रिस्टेदार है उनको यहां बुलाया जाता है इसमें जितने भी यहां के पुलिस स्टेशन समझ लो पुलिस इंचार्ज है, सोशल वरकर है, नगर सेवग है, आमदार है, खासदार को खास करके बुलाया जाता है और उनका सत्कार या इस्तिखबाल या प्रोग्राम भी रखाया जाता है इसमें हर कमुनेटी के लोग यहां हजर होते हैं, हमें उनको इस्तिखबाल करने का मोका मिलता है और उसी तरह उन लोग भी आपने दिली जार पेश करते हैं यह हमारे जमाने से यह प्रोग्राम शुरू होने होता है और हर एज के इसाब से अभी तक 40 साल में जितने भी यंग लोग है यह सुन्नी गौशिया कमेटी के नाम से यह प्रोग्राम होता है और इसमें तमाम हादी साहिबान जो गाने वाले हाजी साहिबान है फुसूसे हजर और तमाम जहां के एरिया के जितने भी आजूब आले जैमेल या जाइज अपर प्रोग्राम है और हम लोग सब एक साथ बिलते हैं यहां से हजरत खौट इनडिया जो लेडिज है और इसमें शामिल होती है यानि जहां तक हमारे इस्तारगाउद में आया इतराफ में फैले विए जैसे वड़ाला है, šियोडी है, बेलापूर है यहां इतराफ के लोग इसमें प्रोग्राम में शामिल होते हैं और इस शामिल होने के बाद बिलकुसूस इसका इंतिजाम सुन्जी गौशिया कमेटी ही करती है और अभी के जो परजिन सदर है जनाब मुश्ताक अब्दुलामी साकर कर है और सेक्रेटरी सोहिल कोतवड कर और माझी जो है जैसे हम लोग है माझी सदर अक्बर साकर्कर वहांते समय के लोग जहां के अभी कर्पोरेटर प्रोग्राम mailing करते हैं सुनी गौसिया कमेटी की तरफ से ये प्रोग्राम जो किया हुआ है पीर सेथ अब्लुकादरी जीलानी की गारवी शरीफ और नियाज रखी वी है उसमें मैं शामिल होने के लिए आया हूँ और मैं खुद यहां कलाम पड़ता हूँ और हर साल यहां आता हूं मैं कम जो आप यहां सोगे रहवासी जो है उन्होंने एक मन्नत मागी थी कि वो यह हमारे जो तूटते हो तूटे नहीं हमेशा काय में रही पर है और सब का जो रहने वाले उसका भला हो और अच्छी तरह से रहने के लिए उन्होंने एक अर्जा किये थे कि बड़े पीर के पास क अगर इसमें कामया भोग है तो हर साल अपनी नियाज और यह प्रोग्राम रहेंगे लोग घर में हमेशा जब इस प्रोग्रम में चामिल होने वाले भार से आते हैं उनके लिए घर में एक खुद खानावारा पका के उन्होंने महिमानों का इस्तिक्बाल करते हैं उन्हें अगरा खिलाते हैं और यह बड़े भीर की ग्यारिव शरीफ है जो इनका यह बगदाश शरीफ में पूर अवलिया के सरदार है और उन सरदार का यहां प्रोग्रम होता है क्योंकि हर वक्त किसी वक्त भी उनको कोई पुकारे तो उस वक्त को उनकी मदद करते हैं और यहां यह हर साल प्रोग्राम ही लोग करते हैं नगज सुन्नी गोसिया कमेडी अशुक्रियादा करता हूं कि उन्होंने हर साल की तरह इस साल भी हम लोग को भुला कि इदर इज़द अबजाई किये यह कि गरी चालीस साल से प्रोग्राम कंटिनिक कर रहे हैं और हर गाउं के जैस को इज़द अबजाई करके बुलाते हैं और ये प्रग्राम को करते हैं मैं मेरी तरब से जो पर बठी जो बना देते वो ब्याइम सब्सक्राइब करें और छोपर बटी जो ठूट रही है और तूटने दो मत हर साल आम लोग इधर आती परेगें ग्यारवी शरीप संद्ध करेंगें और वो चॉच साल से इधर एफिष चरीप और ग्यारवी सब्सक्राइब का प्रोग्राम मतलब हो रहा है और जितने भी हम को कैसा है एरिया वाले को जो भी मतलब जिदर जिदर से मिलते हैं जो भी विए पी लोग है उन लोग को हम लोग इधर बुलाते हैं यही एक साल में यही एक मोका रहता है हमारे पास क्यों लोग को हम लोग बुलाते हैं उनकी गुलपोशी करते हैं उनको मान संबान देते हैं तो लेने के लिए जितने भी VIP आते हैं, उनका हम लोग शुक्रा गुजार करते हैं, कमेटी के तरफ से हम लोग शुक्री आदा करते हैं, और जितने भी इदर लोग आये हुए हैं, उनका भी हम लोग शुक्रा गुजार हैं, कमेटी के तरफ से हम लोग शुक्री आदा करते है झाल झाल